में लाया जाना चाहिए।
धर्मवीर चौधरी जी, danish ali भी उतने ही जिम्मेदार हैं जितने जिम्मेदार ramesh bidhuri हैं, क्योंकि danish ali तो देश के प्रधानमंत्री को लेकर अभद्र टिप्पणी कर रहे थे और बार बार कर रहे थे, जिसका एक्शन का रिएक्शन ये हुआ है जो ramesh bidhuri ने कहा।
प्राची जी, हम लोग राम और कृष्ण को मानने वाले लोग हैं। जब महाभारत के दौरान द्रौपदी का चीर हरण हो रहा था तो पूरा उस समय की जो पार्लियामेंट थी वो पार्लियामेंट जो थी वो देख रही थी और बड़े बड़े धुरंधर जो है वो चुप बैठे थे, मूक दर्शक बने हुए। वैसा ही कुछ चित्रण में चीर हरण जो है एक समाज का पर्टिकुलर देख पा रहा हूं इस प्रकरण के माध्यम से, और फिर महाभारत होगा। लेकिन बाबा साहब के संविधान में जो व्यवस्थाएं दी हैं, वोट की जो ताकत दी है, अब उससे मारने का काम किया जाएगा। मैं तो कहता हूं कि आपने अभी कहा कि भाई दानिश अली जी ने ये बात कही, तो दानिश अली जी एक बहुत सज्जन टाइप के व्यक्ति हैं, जितना मैं उनको जानता हूं, पढ़े लिखे व्यक्ति हैं, और अगर उन्होंने ऐसी कोई बात की है तो वो पटल पर है, उससे कोई भाग नहीं सकता। लेकिन उनकी बात तो किसी ने सुनी नहीं, अगर सुनी आपने भी सुनी है और टीवी चैनल वालों ने सुनी है, पटल पर रखी गई है, तो आप उसको सुनवा दीजिए। लेकिन भाई ramesh bidhuri जी की बात तो पूरा देश दुनिया सुन रही है, शर्मसार हो रही है। सबका साथ, सबका विश्वास, सबका विकास की बात करने वाली भाजपा अगर इस पर कार्रवाई कर दे तो इन अल्पसंख्यक समाज के लोगों का भी विश्वास माननीय मोदी जी में बहाल हो जाएगा। और मोहन भागवत जी तो कहते हैं कि भाई दो सौ, चार सौ, पाँच सौ साल पहले सभी हिंदू ही तो थे जो व्यवस्था में परिवर्तित होकर के मुस्लिम बने हैं, तो इनका विश्वास क्यों बहाल नहीं सरकार कर पा रही है?
ठीक,
सरकार को इस पर तुरंत कार्रवाई करनी चाहिए।
ठीक।
और बाबा साहब के संविधान में, लोकतंत्र में, भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है, उसमें इस तरीके की भाषा का कोई स्थान नहीं होना चाहिए और कोई इसका समर्थन नहीं करता।
धर्मवीर जी, सरकार को कार्रवाई करनी चाहिए। ramesh bidhuri ramesh bidhuri सवालों के घेरे में है, लेकिन मैं आपसे जानना चाह रही हूँ सर, एक मिनट, मैं आपसे जानना चाह रही हूँ कि अगर danish ali पर भी आरोप लग रहे हैं और अगर सांसद उनके खिलाफ शिकायत लिख कर रहे हैं, बाकायदा डेट मेंशन करके बता रहे हैं कि कब कब कैसे कैसे मर्यादाओं को उन्होंने तार तार किया है, तो क्या आपकी पार्टी की या बीएसपी की कोई जिम्मेदारी नहीं बनती कि वो danish ali से एक बार पूछ लें कैसे शब्दों का इस्तेमाल आप किस लिए कर रहे थे?
नहीं नहीं, देखिए मैं कह रहा हूं कि कोई अगर संसद की गरिमा का कोई भी उस तरीके की भाषा और बोली से उल्लंघन करता है, ये लोकतंत्र का मंदिर है, वहां कोई मजाक तो हो नहीं रही, चाहे वो भाई दानिश अली हों और चाहे दूसरे हों चाहे तीसरे हों।
हम्म हम्म
और मैं तो अभी शिवम भाई की बात सुन रहा था, कह रहे थे कि प्रधानमंत्री जी का सौ बार अपमान किया है कांग्रेस के लोगों ने, कुछ लोगों ने, तो भाई उनको तो जनता ने जवाब दे करके अपने घर बैठा दिया ना, अब आप क्यों उनकी परपाटी पर चल रहे हो?
ठीक है। हम्म नहीं नहीं, लेकिन लेकिन धर्मवीर जी, danish ali से कोई सवाल पूछेगा कि नहीं
आप तो एक आदर्श प्रस्तुत करिए।
दस सेकंड दीजिएगा
पूछेगा? अभी तो उनको बिल्कुल विक्टिम करके दिखाया जा रहा है, तमाम नेता उनसे जाकर मिल रहे हैं, तो आपकी पार्टी भी पूछेगी कि नहीं पूछेगी?
मुझे, दस सेकंड दीजिएगा प्लीज,
बिल्कुल बिल्कुल पूछना चाहिए।
बसपा सुप्रीमो पूछेंगी कि नहीं पूछेंगी कि भाई आपने प्रधानमंत्री के लिए ऐसी टिप्पणी क्यों की?
मैं कह रहा हूं कि प्रधानमंत्री जी एक सौ चालीस करोड़ लोगों के प्रधानमंत्री हैं, वो सिर्फ bjp के नहीं,
ठीक है,
दस सेकंड दीजिएगा प्लीज,
वो मेरे भी प्रधानमंत्री हैं। उनके खिलाफ किसी को भी एक आधा शब्द भी कहने की
ठीक है, तो पूछना
टेन सेकंड,
कोई मतलब मतलब इजाजत ही नहीं मिल
चाहिए ना सवाल। मैं मैं शिवम
दस
सकती
आपके पास आऊं, उससे पहले मैं वारिस भाई
सेकंड दे दीजिए बस, मैं एक सवाल है,
लोकतंत्र में तो खासकर।
को एक बार इंक्लूड कर लूं, बस एक मिनट, मैं वारिस पठान जी को इंक्लूड कर लूं, मैं शिवम फिर आपके पास आ रही हूं क्योंकि वो भी आपसे ही सवाल पूछेंगे।
दस सेकंड दे दीजिए बस, एक सवाल है मेरा।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India T V news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।